पहले कॉलर हैं अमित, यूपी से हमारे साथ। स्वागत है अमित जी आपका।
जी।
जी बताइए, सवाल कीजिए,
ये घुटने में दर्द है बहुत ज़्यादा काले गोंद के लिए बताया था।
तेज आवाज में बात कीजिए।
जी घुटने में दर्द है घुटने में। घुटना घुटने जी।
घुटने में दर्द है, उम्र क्या है आपकी?
मैं मम्मी मम्मी के लिए बात कर रहा हूँ मैं मम्मी की उम्र है सिक्सटी थ्री।
ठीक ठीक,
ठीक है। देखिए, घुटने के दर्द और जोड़ों का दर्द या कमर या डिस्क का दर्द या हाथ का दर्द, मोंढे का दर्द और एक बहुत मशहूर रॉ मटेरियल जो मैं शायद अपने हर प्रोग्राम में एक से ज़्यादा बार बताता हूँ कि आप वो इस्तेमाल करें। वो रॉ मटेरियल का नाम भी तकरीबन ज़्यादातर लोग जानते हैं, जो नहीं जानते उनके लिए बारहा मुझे बताना पड़ता है कि एक रॉ मटेरियल आता है जो गोंद सियाह यानी काला गोंद के नाम से मिलता है और इंतहाई कड़वा होता है और लेकिन जितना कड़वा है इतना ही फ़ायदेमंद है और सबसे ज़्यादा इस्तेमाल होने वाला गोंद है ये। मिलता मुश्किल से है और नकली भी मिल जाता है कभी, तो असली लें और रॉ मटेरियल ही लें। लोग कहते हैं कि पिसा पिसाया दे तो मत लीजिए, तो अपनी मम्मी को आप 100-200 ग्राम ख़रीद लेंगे और आधा ग्राम सुबह आधा ग्राम शाम खाने के बाद ही देना है, पानी से या बग़ैर चर्बी के दूध से, या आप रईस हैं तो जूस से भी दे सकते हैं। तो इसको ना हम 100-200 ग्राम ख़त्म करते करते अपने मरीज़ का ठीक होना मुमकिन होता है।
चलिए इसी के साथ नेक्स्ट कॉलर हैं सुषमा, दिल्ली से हमारे साथ। स्वागत है सुषमा जी आपका।
हाँ जी, नमस्कार हकीम जी।
जी।
जी आदाब।
हाँ जी, मैं अपनी मम्मी के बारे में पूछना चाहती हूँ।
हम्म।
जी।
तो उनकी ना एज है एटी ईयर्स।
जी।
वाह, बहुत अच्छा।
हाँ, और उनको घुटनों में ना दर्द नहीं है, पर उनके घुट मतलब चल नहीं पाती, उनके कहते गैप आ गया है जिसकी वजह से वो चल नहीं पाती।
हम्म।
और उनको वैसे थायराइड भी है और फिर अभी एक थोड़ा पहले नमोनिया भी हो गया था, तो मतलब काफी प्रॉब्लम थी। अब वो इतना हो गया कि वो चल नहीं पाती बिल्कुल भी, वो थोड़ा सा चलती है, बाथरूम तक मुश्किल से जाती हैं, दस दस मिनट लग जाते हैं।
जी।
तो अ, सोच रही थी कि कोई मेरे टांगे ऐसे हो जाए कि भाई जिससे मैं चल पाऊँ थोड़ा सा। हाँ, और।
ठीक है, ठीक ठीक है, बहुत अच्छा लगा मुझे कि आप अपनी इतनी बुज़ुर्ग मम्मी का ख्याल कर रहे हैं। सब बच्चे ऐसे नहीं होते कि अपने बुज़ुर्गों का इतना ख्याल करें, तो आपके लिए बहुत खुशखबरी है। ऊपर वाला आपका बड़ा मदद करेगा, इनकी दुआएं आप लेंगी और इतना ज़रूर हो जाएगा कि वो आसानी से चल फिर सकें। देखिए, मैं आपको दोनों चीज़ें बता देता हूँ। किसी किसी को रॉ मटेरियल बता देता हूँ तो वो बुरा भी मानता है कि कोई दवाई बता देते हैं, इसलिए कभी कभी दवा भी मैं बताने लगा, वरना मैं कभी बिल्कुल भी दवा नहीं बताता था। तो रॉ मटेरियल तो ये है कि अभी मैं बता रहा था, अगर आप देख रही थी, गोंद सिया ले लें और सिर्फ दो सौ दो सौ ग्राम ख़रीदें, असली लेना ज़रूरी है। अगर कोई दिक्कत आए तो आप मुझे बताना, हमारे हमारे यहाँ से भी आप कोशिश कर सकते हैं। हालांकि इसकी डिमांड बहुत है, मिलता बड़ी मुश्किल से। आधा आधा ग्राम अपनी मम्मी को दीजिए, ऑपरेशन तो कराना नहीं, और उनको इतना फ़ायदा ज़रूर मुमकिन है कि वो आसानी से अपना सब काम कर सकें। और अगर ये आप नहीं हासिल कर सकते तो capsule T care, T for tiger, capsule T care सुबह शाम खिलाएं और देखें कि आपकी मम्मी और तंदुरुस्त होती जाएंगी और आपको बड़ा अच्छा लगेगा कि देखिए जल्दी भी फ़ायदा हो जाए तो चार पाँच महीने उनको इलाज ज़रूर करें ताकि अब उनकी ज़िंदगी आसानी से गुजर सके।
हमारे साथ सरोज हैं कानपुर से, स्वागत है आपका।
हेलो।
हाँ जी, बताइए, सवाल कीजिए।
हकीम जी से बात कर रही हूँ।
जी, मैं आपसे बात कर रहा हूँ, आदाब।
हाँ, लेकिन हमारे राइट साइड में कमर से दर्द होता है और नस और नसों में दर्द रहता है और घुटनों में दोनों में दर्द रहता है और कोलेस्ट्रॉल बढ़ा हुआ है और थायराइड भी बढ़ा है।
हम्म।
ठीक है।
और हम आपका इलाज देख रहे हैं और हमने गोंद किया मंगवा लिया आपकी कंपनी से, आपने बोला था।
अच्छा, शुरू किया आपने?
हाँ, अभी शुरू नहीं किया, अभी मंगाया आई आया है अभी।
ठीक है, ठीक है। तो देखिए, जो कोशिश करते हैं तो उनको चीज़ मिल ही जाती है। इसको पाउडर बना लें और दो चुटकी, जितना चुटकी में आता है ना, ऐसी दो चुटकी सुबह, दो चुटकी शाम, खाने के बाद लेना है। गरीब हैं तो पानी से और बग़ैर चर्बी के दूध से, या फिर रईस हैं तो जूस से भी ले सकते हैं, जैसा आपको, या कभी दूध कभी पानी कभी जूस, ऐसे भी ले सकते हैं। आ, ये ख़त्म होते होते आपका ठीक होना मुमकिन है। कोलेस्ट्रॉल बढ़ रहा है तो उसके लिए आप लहसुन अदरक इतनी सारी डाला करिए अपने खाने में, सालन में जो घर में बने, इससे सबका स्वास्थ्य और पेट अच्छा रहेगा और चर्बी किसी की नहीं बढ़ेगी। और गर्म पानी पिया करें पाँच बार। और आप जब फ़ायदा होने हो जाए तो आप मुझे फ़ोन करके बताइए कि आपको फ़ायदा हुआ कि नहीं। और थायराइड के लिए एक नुस्खा बना सकते हैं आप, वो घर में ही बना सकते हैं। गोंद मोरिंगा सौ ग्राम और धनिया 300 ग्राम, आंवला 100 ग्राम और मेथी 100 ग्राम। इन सबको रॉ मटेरियल लें, पाउडर बनाएँ एक चम्मच सुबह, एक चम्मच शाम। आप खाएँ तीन ग्राम या चार ग्राम करीब, और वो गोली भी खाएँ जो डॉक्टर ने आपको थायराइड की दी है। और आप देखेंगे कि ये 500 ग्राम नुस्खा ख़त्म होते होते आपका थायराइड की गोली डॉक्टर ने छुड़ा दी। हर बार कम करता जाएगा हर महीने की और पुरानी महीने की आप रिपोर्ट को खुद चेक करें कि कितना फ़र्क पड़ रहा है और आपको बहुत अच्छा लगेगा कि जब थायराइड से छुटकारा होगा तो बहुत सारी बीमारियों से छुटकारा होगा, जोड़ों के दर्द से छुटकारा होगा तो भी आपको बहुत अच्छा लगेगा कि आप आसानी से ज़िंदगी गुजार सकते हैं।
जी, नेक्स्ट कॉलर हमारे साथ जुड़ गई हैं। जी नमस्कार, स्वागत है आपका। हेलो।
हेलो।
जी नाम बताइए, कहाँ से बात कर रही हैं?
हाँ, मैं पुष्पा बोल रही हूँ पोहर से, पंजाब से।
ठीक है।
तो मैं कैंसर सर्वाइवर हूँ।
हम्म।
ठीक है।
ब्रेस्ट कैंसर मुझे हुआ था बाइलेटरल, तो मेरी सर्जरी वगैरह हुई और पूरी ट्रीटमेंट ली मैंने पीजीआई चंडीगढ़ से।
हम्म हम्म।
तो अब मेरे दोनों बाजुओं की स्वेलिंग है।
जी।
एज कितनी है आपकी?
एज सिक्सटी फाइव है मेरी इस टाइम। सिक्सटी की एज में मुझे ये कैंसर हुआ था और चार साल पहले मतलब मेरी ट्रीटमेंट हो चुकी है
हम्म।
हम्म।
कंप्लीट। तो अब मेरी एज सिक्सटी फाइव के आसपास है, तो मेरी दोनों बाजुओं पे लेकिन स्वेलिंग है उसके बाद से।
ठीक है। आप बड़ी लकी हैं कि ऊपर वाले ने आपको इससे भी निजात दिलाई जो सबसे ज़्यादा ख़तरनाक बीमारी मानी जाती है दुनिया में, और बहुत अपना ख्याल रखा करिए इसी तरह। और जो स्वेलिंग है उसके लिए आप देखिए 50 ग्राम हल्दी और 100 ग्राम आपको लेना है, आप लिख लीजिए 50 ग्राम हल्दी, 100 ग्राम आपको लेना है अश्वगंधा, जो असगंध नागौरी भी कहते हैं, अश्वगंधा एक मशहूर बूटी है, लेकिन सब रॉ मटेरियल लेना है। 50 ग्राम हल्दी, 100 ग्राम अश्वगंधा और 100 ग्राम आंवला और 200 ग्राम अलसी और 100 ग्राम गौन मोरिंगा। गौन मोरिंगा मुश्किल से मिलेगा तो कोई बात नहीं, लेकिन असली ही लेना। कोई परेशानी हो तो हमसे भी तलब कर सकते हैं। इन सबको आप पाउडर बनाएं और दो दो ग्राम तकरीबन दो कैप्सूल के बराबर सुबह शाम लिया करें। तो देखिए हल्दी बहुत कीमती चीज़ है जिसे हम आम तौर पर यूज़ करते हैं, लेकिन इसकी एक क्वांटिटी अगर इस्तेमाल की जाए तो इसमें करक्यूमिन नाम का एक पदार्थ, एक रसायन होता है जो कैंसर से रोकथाम करता है। और अलसी भी एक ऐसी शय है जो आपको स्किन की सूजन और किडनी के फेल को ठीक करती है। इसके हर चीज़ के अपने अलग फ़ायदे हैं। ये नुस्खा बना के आप रखें और रोज़ खाएँ और ख़त्म होने तक आपकी परेशानी ठीक होना मुमकिन है।
जी, नेक्स्ट कॉलर हैं हरियाणा से ईशपाल सिंह हमारे साथ, स्वागत है आपका।
नमस्कार जी मैडम जी।
जी नमस्कार।
जी आदाब।
और हकीम साहब को भी नमस्कार।
जी आदावर साहब, बताइए क्या सेवा है?
हकीम साहब मैं मैंने पिछले हफ्ते बात करी थी लेकिन उस दिन मेरी बात नहीं हो पाई। आज मैं दोबारा आपसे आपकी खिदमत में हूँ और मेरे दो तीन क्वेश्चन है सर।
जी शैलजा लिख लेना।
जी बताइए। जी।
पहला क्वेश्चन पहला क्वेश्चन मेरा ये है जी भाई मुंह का स्वाद फीका रहता है, भूख नहीं लगती, पेट साफ नहीं होता।
ठीक है।
दूसरा है जी मेरा कंधा जाम था, उससे उससे तो मुझे निजात मिल गई, लेकिन कंधे दुखते हैं, मोटरसाइकिल चलाते वक्त दाएं दाएं कंधे में दर्द होता है बार बार जी।
जी।
ठीक है।
और तीसरा मेरा एक मेरी मिसेज के लिए है जी, उनकी रीढ़ की हड्डी दबी हुई है, अभी एक्सरे कराया था महीना पहले और डॉक्टर कहते हैं भी ये तो ऑपरेशन हो गया कुछ होगा, और कमर में और टांग में दर्द निकलता है, इसके लिए सर पूछना है। मेरे तीन क्वेश्चन सर, मेहरबानी होगी अगर थोड़ा थोड़ा बता दें।
जी।
तो देखिए मैं बताना शुरू करता हूँ और आप लिखना शुरू करें। देखिए आपके कंधे का दर्द और कहीं का भी दर्द और आपकी मिसेज के कमर की कमर का दर्द और टांगों का दर्द या कहीं भी दर्द हो, ये नुस्खा एक है, आप दोनों लोग खाना। और ये दुनिया की बेहतरीन रॉ मटेरियल मैं आपको बता रहा हूँ। और वो ये है कि गोंद सियाह यानी काला गोंद, काला गोंद ऐसे सौ दो सौ ग्राम ख़रीद लें और दोनों लोग आधा आधा ग्राम सुबह शाम खाने के बाद पानी से, बगैर चर्बी के दूध से, या रईस हैं तो दूध से, जूस से भी ले सकते हैं, या कभी दूध कभी पानी कभी जूस से भी ले सकते हैं, ये आपकी मर्ज़ी है। लेकिन आप दोनों को छः से आठ दिन मुझसे कुछ मत कहना, क्योंकि ये ओरिजिनल रॉ मटेरियल है जो बहुत अच्छा काम करता है, लेकिन छः दिन या आठ दिन दस दिन बाद काम करता है। तो ये मत सोचना कि आठ दिन हो गए क्या कैसी चीज़ बता दी, लेकिन इससे लोगों को फ़ायदा होता है। ये सौ दो सौ ग्राम ख़रीदने पर आप ख़त्म करने तक आप दोनों की को फ़ायदा मुमकिन है। आपके मिसेस के लिए एक हिदायत है कि वेस्टर्न टॉयलेट ऐसा कुर्सी वाला जो होता है वो घर में होना चाहिए, उसी पर अपने फारिग हों लेट्रिन बाथरूम के लिए, ये ज़रूरी है। और बहुत मेहनत मत कराइए इलाज के दौरान, फिर बाद में सब कुछ कर सकते हैं। अब ये दो सवालों के आपका जवाब हो गया। एक सवाल एक सवाल का जवाब आपके पेट और मुंह के जायके का, ये भी बड़ा अहम मसला है और इसको भी आप लिख लें। देखिए धनिया 200 ग्राम, सौंफ 200 ग्राम और और आंवला 200 ग्राम और इसमें मिलाइए सौंठ सौ ग्राम। और इसमें एक चीज़ और मिलाइए जो कहते हैं कलौंजी का नमक। ये आसान ज़बान में कहते हैं, जाके सब समझ जाएँ। लेकिन इसका असली नाम है एस्टेक कलौंजी। कलौंजी का रसायन होता है ये, जो बहुत सारी हमें बहुत सारी कलौंजी से अगर हमें 10-20 ग्राम ही दवा होती है उसमें तो वो दवा निकाल लेते हैं। ये ज़रा ले लीजिए 100 ग्राम और इन सबको पाउडर बनाएँ घर में और आधा से एक चम्मच शुरू करें। और इसका असर ये होता है कि जिस दिन से आप शुरू करते हैं, पानी के साथ इस्तेमाल करें, उसी दिन से फ़ायदा शुरू हो जाता है और आपका मुंह का जायका भी बदलने लगता है और गैस, एसिडिटी, कब्ज़, इन्फेक्शन, पेट का infection, kidney infection, liver infection और हज़म, मैदे की सूजन, आंतों की सूजन, किडनी की सूजन, ये सब ऐसे चली जाती है जैसे थी ही नहीं। आप इस पर भरोसा करें और ऊपर वाले से मदद मांगें। आपका तीनों सवालों के जवाब हो गए। आप नुस्खा बनाएं खुद और मेरी दुआ है कि आपको फ़ायदा हो।
जी, नेक्स्ट कॉलर हैं राजकुमार बंगाल से हमारे साथ। स्वागत है आपका।
हाँ नमस्कार नमस्कार।
जी नमस्कार, सवाल कीजिए अपना।
हाँ बोलते हैं जी मेरा शुगर है थोड़ा एक सौ पंद्रह सोलह रहता है फास्टिंग, सोलह पंद्रह कभी नॉर्मल आ जाता है, दवा चलता है। अच्छा क्रिएटिनिन थोड़ा वन पॉइंट सेवन है।
जी।
हाँ साल डेढ़ साल से प्रॉब्लम है।
क्रिएटिनिन कितना बताया?
वन पॉइंट सेवन
जी।
अच्छा, एज भी बता दीजिए।
एज है फिफ्टी फाइव।
कितनी?
Fifty five.
Fifty five. अच्छा देखिए, ये तीन रोग हैं आपको और एक दवा, और ये बहुत सारे मर्ज़ों में काम करती है। एक तो आपका शुगर को लेवल पे रखेगी और आपका क्रिएटिनिन को ज़रूरत के मुताबिक वन पॉइंट पर ले आएगी। यही ज़रूरी है कि क्रिएटिनिन यानी गुर्दे की गंदगी, किडनी की गंदगी वन पॉइंट होनी चाहिए, इससे ज़्यादा जो है वो रोग है। तो आपको लेना है सिरका जैतून का, विनेगर होता है जैतून का। जैतून इंडिया में पैदा नहीं होता, तो वहाँ से लाया जाता है खाड़ी के मुल्कों से, और फिर उसका एक प्रोसेस के तहत सिरका बनाया जाता है। ये दुनिया के सबसे बेहतरीन सिरकों में कहलाता है। तीन चम्मच रात को सोते वक्त लिया करें, पानी में मिला के, छोटे चाय के चम्मच, तो आपकी ये दोनों समस्याएं ठीक होना मुमकिन है।